नमस्ते, स्वागत है वाइल्ड पल्स एक्स्प्लोरर चैनल पर, जहां आप देख सकते हैं रोमान्चक हिंदी डॉक्यूमेंटरी भारत के अध्भुत और दुरलभ वन्य जीवन पर, इस विशेश डॉक्यूमेंटरी में हम आपको लेकर चलेंगे चीता की दुनिया में धर् अध्वितिये चमक होती है, जो उनकी तीवर द्रिष्टी को दर्शाती है, अपने पतले शरीर और ताकतवर पैरों के साथ, ये कुछ ही सेकंड में शून्य से 60 मील प्रति घंटे की रफ़तार पकड़ सकते हैं, उनके लंबे पतले पैर और हलका शरीर उन्हें अध्विति ये गती प्रदान करते हैं, लेकिन स्पीड कहानी का आधा हिस्सा है, चीते की सहन शक्ती भी महत्वपूर्ण है क्योंकि उन्हें अपनी गती को नियंतरित करना होता है, चीते चुपके से शिकार करने में भी माहिर होते हैं, वे अपने शिकार के बहुत करीब तक प्रदान करते हैं, उनके धब्बेदार कोट उन्हें बहुत बरिया चलावरन प्रदान करते हैं, ये धब्बे उन्हें घास और जाडियों में छिपने में मदद करते हैं, इससे वे अपने निवास स्थान के उंचे घास में आसानी से घुल मिल जाते हैं, ये चलावरन उन कि छवी और भी मनमोहग हो जाती है इस अद्भुत बड़ी बिल्ली के जीवन में गहराई से उतरने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं चीते की दुनिया में और भी बहुत कुछ है जानने के लिए चीते की शिकार करने की रणनीती चुपके और तेज गती का मेल होती है चीता अपने शिकार के बहुत करीब पहुचने के लिए घास के बीच से चुपचाप चलता है जिससे शिकार को उसकी उपस्थिति का आभास नहीं होता वे अपने शिकार को धहरेपूर्वक घूरते हैं, दूर से हलचल देखने के लिए अपनी तेज नजर का इस्तिमाल करते हैं चीते की आँखें बहुत तेज होती हैं, जो उन्हें दूर से ही अपने शिकार की हरकतों को भापने में मदद करती हैं एक बार जब उन्हें अपना निशाना दिख जाता है तो वे दूरी तै करने के लिए अपने अविश्वसनी ये त्वरण पर भरोसा करते हैं चीते की गती इतनी तेज होती है कि वह कुछी सेकंड में जीरो से 60 मील प्रती घंटे की रफतार पकड़ लेता है चीते ज्यादा देर तक दोड़ने वाले धावक नहीं है उनकी शारिरिक सनरचना उन्हें लंबे समय तक दोड़ने की अनुमती नहीं देती इसलिए वे छोटे और तीवर स्प्रिंट पर निर्भर रहते हैं उनके स्प्रिंट छोटे और तेज होते हैं जो उनके शिकार को जल्दी से पचारने के लिए डिजाइन किये गए हैं चीते की यह विशेशता उसे अन्य शिकारी जानवरों से अलग बनाती है एक सफल शिकार चीते की क्शमता पर निर्भर करता है कि वह जल्दी और निर्णायक हमला करने के लिए शिकार के काफी करीब पहुँच सके चीता अपने शिकार के बहुत पास पहुँच कर ही हमला करता है जिससे शिकार के बचने की संभावना कम हो जाती है वे अक्सर अपने पंजे के जटके से अपने शिकार को गिरा देते हैं चीते के पंजे बहुत मजबूत होते हैं जो शिकार को तुरंत गिरा देते हैं इससे जानवर जमीन पर गिर जाता है और चीते को आखिरी वार करने का मौका मिल जाता है चीता अपने शिकार को पूरी तरह से काबू में कर लेता है और उसे मार देता है ये प्रकृति की कच्ची शक्ती और सटीकता का एक रोमान्चक नजारा है चीते की ये शिकार करने की कला उसे जंगल का सबसे कुशल शिकारी बनाती है चीते मुख्य रूप से अफरीका में पाये जाते हैं, इरान में इनकी आबादी बहुत कम है वे घास के मैदान, सवाना और जाड़ीदार भूमी जैसे खुले स्थान पसंद करते हैं ये आवास उनके उच्च गती वाले शिकार के लिए एकदम सही जगह है ये खुले आवास चीतों को वह द्रिश्यता प्रदान करते हैं जिसकी उन्हें प्रभावी ढंक से शिकार करने के लिए आवशकता होती है उंची घास और बिखरे हुए पेड़ शिकार को छिपाने के लिए कुछ आवरण प्रदान करते हैं चीते अनकूलनी अजीव हैं लेकिन वे ऐसे वातावरण में पनपते हैं जो उनकी शिकार शैली के अनकूल हो चीते मांसाहरी होते हैं जिसका अर्थ है कि वे मुख्य रूप से मांस खाते हैं उनके अहार में मुख्य रूप से गजेल, इंपाला और अन्य छोटे से मध्यम आकार के मिर्ग शामिल हैं वे खरगोश, पक्षी और कृंतकों जैसे छोटे शिकार का भी शिकार करते हैं चीते अवसरवादी शिकारी होते हैं वे अक्सर आसानी से उपलब्ध भोजन का फायदा उठाते हैं भले ही इसका मतलब अन्य शिकारीों से सफाई करना ही क्यों न हो हलांकि उनकी गती और फुर्ती उन्हें अपने आप में अत्यधिक प्रभावी शिकारी बनाती है जंगल में चुनौतियां अस्तित्व की लड़ाई ये कहानी है जंगल के सबसे तेज शिकारी की जो अपनी गती और चपलता के बावजूद हर दिन अपने अस्तित्व के लिए संगर्श करता है अपनी अविश्वसनियक शमताओं के बावजूद चीतों को जंगल में कई खत्रों का सामना करना पड़ता है वे हर कदम पर सतर्क रहते हैं अपने चारों और के खत्रों को भांपते हुए जैसे जैसे मानव आबादी का विस्तार होता है और उनके क्षेत्र में अतिक्रमन होता है आवास का नुकसान एक बड़ी चिंता का विशय है जंगलों की कटाई और शहरी करण ने चीतों के प्राकृतिक आवास को बुरी तरह प्रभावित किया है उनके आवास का ये विखंडन चीतों के लिए पर्याप्त शिकार ढूंढना और स्वस्थ आबादी बनाये रखना मुश्किल बना दिता है। शिकार की कमी और आवास के विखंडन ने उनकी जीवन शैली को चुनौती पून बना दिया है। अवैध शिकार एक और बड़ा खत्रा है। शिकारी अपने जाल बिछाते हैं और चीतों को फंसाने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। चीतों को उनके सुन्दर चित्तीदार कोट के लिए निशाना बनाया जाता है। जिन्हें कुछ संस्कृतियों में बहुत महत्व दिया जाता है। इनकी खाल की मांग ने अवैध शिकार को और बढ़ावा दिया है। अवैध वन्यजी व्यापार चीते की आबादी को कम करता है। और उन्हें विलुप्ति के कगार पर धकेलता है। ये व्यापार न केवल चीतों के लिए बलकि पूरे पारिस्थितिकी तंत्र के लिए एक गंभीर खत्रा है। शुक्र है कि अभी सब कुछ खत्म नहीं हुआ है। दुनिया भर के सनरक्षन संगठन चीतों और उनके आवास की रक्षा के लिए अथक प्रयास कर रहे हैं। इन प्रयासों में अवैध शिकार विरोधी, गश्त, आवास बहाली परियोजनाय और सामुदाइक आउट्रीच कार्यक्रम शामिल है। शिक्षा चीता सनरक्षन की कुंजी है। इन शानदार जीवों की दुर्दशा के बारे में जागरूपता ब्रहा कर, हम सनरक्षन प्रयासों के लिए कार्रवाई और समर्थन को प्रिरित कर सकते हैं। चीतों की रक्षा की लड़ाई में हर व्यक्ति फर्क ला सकता है। चीते की वापसी भारत में एक नया अध्याय, एक एतिहासिक कदम में 2012 में चीतों को भारत में फिर से लाया गया। देश में एक बार विलुप्थ होने के बाद उनकी वापसी चीता सनरक्षन में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। इस महत्वा कांक्षी परियोजना का उद्देश्य भारत में एक बार फिर एक व्यवहार्य चीता आबादी स्थापित करना है। चीतों की भारत में वापसी सहयोगात्मक सनरक्षन की शक्ति का प्रमान है। यह हमें इस लुप्त प्राय प्रजाती के भविश्य के लिए आशा देता है। यह हमारे ग्रह की जैव विविधता की रक्षा में अंतर राश्ट्रिय सहयोग के महत्वतर्धी प्रकाश डालता है। वन्यजीव सनरक्षन का समर्थन करें। चीतों और अन्यलुप्त प्राय प्रजातियों की रक्षा के लिए लड़ाई एक वैश्विक प्रयास है। आप सनरक्षन के मोर्चे पर काम करने वाले संगठनों का समर्थन करके एक बदलाव ला सकते हैं। आपके दान से अवैद शिकार, विरोधी गश्त, आवास बहाली परियोजनाव और शैक्षिक आउट्रीच कार्यक्रमों के लिए धन जुटाने में मदद मिल सकती है। छोटे-छोटे कार्य भी बड़ा प्रभाव डाल सकते हैं। अपने कार्बन फुट्प्रिंट को कम करके जागरुक उप्भोकता विकल्प बनाकर और वन्यजीव संरक्षन के बारे में जागरुकता फैलाकर आप सभी के लिए एक स्वस्थ ग्रह में योगदान दे सकते हैं। हमारी आने वाली डॉक्यूमेंटरी और वन्यजीव कारनामों को देखना न भूले। तक के लिए अलविदा और धन्यवाद।